आप जैसा कोई मेरी सिंदगी में आए तो बात बन जाए ओ हो आप बन जाए दोसो नाजिया हसन को कौन नहीं जानता नाजिया हसन को हमसे बिछड़े आज 22 साल से ज्यादा अर्सा गुजर चुका है आज उनकी बरसी है और आज ही के दिन यानिके 13 अगस्त को वो इंगलिंड के अंदर कैंसर के मर्स की वज़ा से इंतकाल कर गी थी नाजिया हसन को बरेसगीर की पप म्यूजिक की शहजादी कहा जाता है आज हम आपको नाजिया हसन के बारे में इस वीडियो में बताएंगे कि नाजिया हसन को क्या पसंद था उनके कितने बच्चे थे उन्होंने किस से शादी की थी उनका गौन सा गाना बहुत मकबूल हुआ था यकिनन इस वीडियो को देखने के बाद आपकी इंफर्मेशन में काफी ज्यादा अजाफा होगा इसलिए जुड़े रही हमारी वीडियो के साथ और इसे आखर तक जरूर देखिए अगर पसंद आए तो तब इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप चैनल पर ने हों तो चैनल को सबस्क्राइब जूर कर दीजिए आपके लाइक इसी से बता चलेगा कि हम नाजिया असन को कितना प्यार करते हैं नाजिया असन 3 एपरिल 1965 को कराची में पैदा हुई है उनके वाज दिलों को मो लेने वाली वाज थी नाजिया असन ने अपने गाईकी का अगास तो प्यू टी वी के मशूर प्रोग्राम कलियों की माला से किया था इस प्रोग्राम को ड्रेक्ट करते थे मशूर मौसी का सुहेल रना असी की दहाई में जब आप इंगलेंड में अपने बाई के साथ पढ़ने चली गी तो आपने मश्रक और मगरब के म्यूजिक के इंतजाज से गाने बनाने शुरू कर दिये और खुद भी गाना शुरू कर दिया ये वो दोर था जब इंडिया में भी डिस्को म्यूजिक का अगाज हो रहा था और इंडियन मशूर डांसर और अधाकार मिथन चकरिवत्ती की फिलम डिस्को डांसर अर्लीज हो गई थी आपके पहले ही एल्बम के तुमाम गाने डिस्को बीट बार बनाए गये थे दोस्तों इंडिया और पाकसान के लावा दुनिया बार में जहां भी उर्दू और हिंदी समझी जाती है और जो पंजाबी समझते हैं वो भी नाजी हसन को पसंद करते हैं और नाजी आजाजन को सुनते हैं यही वज़ा थी कि नाजी हसन की आवाज लोगों ने सुनी और देखते ही देखते लाखाउ दिलों की वो दर्टकन बन गई नाजिय हसन का पहला एल्बम 1982 में डिसको दीवाने के नाम से लीज किया गया इस एल्बम के एक खास बात ये थी कि आपने इस एल्बम में अपने छोटे भाई जोहेब को भी बतौर गुलुकार मतारफ कराया था दोनों के आवाज में रिकार्ड के डिसको दीवाने एल्बम ने रिकार्ड तोड बिजनस किया मगर आपको सही मैनों में वर्ल लेवल पर उस वकत शोहरत मिली जब आपने 15 साल की उमर में इंडियन फिल्म कुरुबानी के लिए गाना गया जिसके बोलते आप जैसा कोई मेरी जिन्दगी में आए तो बात बन जाए इस गाना को जीनत अमान पर फिल्माया गया मज़े की बात यह है कि जीनत अमान ने ही रिक्मेंट किया था कि ये गाना नाजी हसन से गवाया जाए फिल्म कुरुबानी के हीरो तो फिरोज खान थे और उनके साथ सेकंड हीरो थे विनोद खाना ये फिल्म 1980 में अर्लीज हुई थी इस गाना को मशूर बॉलिवोड म्यूजिक डिरेक्टर बिदू ने रिकार्ड किया था इस गाने के बाद बिदू और नाजी हसन ने कई एक और गानों में भी कठे काम किया नाजी हसन ने बिदू से मिलकर 9 से ज्यादा म्यूजिक अल्बम अर्लीज किये थे यो तो नाजी हसन के तमाम गाने बहुत मकबूल हुए मगर यहां चंद बहुत ज्यादा मकबूल होने वाले गानों की बात करूँगा जिन में डिसको दिवाने आप जैसा मेरी जिन्दगी में कोई आए आग दे दे आग ले ले भूम भूम यंग तरंग अक्षियां मलाने वाले कैमरा कैमरा उसके लावा उन्होंने एक बंजाबी गाना भी गाया था जिसके बोल थे ताली दे थले बैके चलो करिये प्यारदियां गला इस गाना की वीडियो भी आप पर ही फिल्माई गई थी नाजी हसन ने अपने एक बैंड भी बना रखा था और मज़गी बाद यह थी कि आपके बैंड में तमाम म्यूज़ेशन गोरे थे लेकन वो अर्दू गानों पर म्यूज़ग बचाते थे पाकसान टेलिविजन को देखने वालों को मलूम है पाकसान टेलिविजन पर एक प्रोग्राम दनक के नाम से नशर किया जाता था यह मूज़ग का प्रोग्राम था नाजी हसन ने उस प्रोग्राम की काफी हरसा तक मेजबानी भी की थी दोस्तो अब ज़रा तफसील से एक नज़र डालते हैं नाजी हसन की जिन्दगी पर नाजी हसन ने दस साल के उमर में गाना गाना शुरू किया था आपकी एक एल्बम की काफी 65 मिलियन तक पुरी दुनिया में सेल हुई थी 65 मिलियन तक बहुत बड़ा रिकार्ड है उस वकट नाजी हसन के लावा बरिसगीर की किसी भी दूसरी गुलुकारा को आज तक इतनी पापुलेर्टी हासल नहीं हुई आपको कवीन आफ सौ थेशिया का लकब भी दिया गया नाजी हसन अपने दौर में सबसे ज्यादा मावजा लेने वाली गुलुकारा थी नाजी हसन ही वो गुलुकारा थी जिन्होंने सबसे पहले बड़ी ही चोटी उमर में फिल्म फेर आवार्ड बतौर गुलुकारा हासल किया था दोस्तों नाजिया हसन ने 30 मार्च 1995 को मिर्जा इश्टियाक बेग से शादी की थी जो कि एक बिजनसमेन थे वो मराकश के शहर मराकवों में बिजनस करते थे नाजिया हसन का एक बेटा अरेज हसन है जो कि 7 अपरल 1997 को पैदा हुआ था जब आपको कैंसर हो गया तो आपके शुहर थोड़ा आपसे दूर रहने लगे और नाजिया की मौश से 10 दिन पहले उन्होंने उन्हें तलाग दे दी कुछ लोगों का कहना है कि ये मामला मिर्जा इश्टियाक बेग और नाजिया हसन के बाई जोहिब हसन के साथ कुछ प्रापटी का इश्टिया का इश्टिया जो के नाजिया हसन की प्रापटी थी और दोनों ही उसे टेक ओवर करना चाहते थे नाजिया हसन की डेथ के काफियर सबाथ 23 मार्च 2002 को गौर्बर्ट हो पाकसान ने आपको प्राइड आफ परफार्मस के आवार्ड से भी नुआजा था मिशूर वेब ब्रोजर गोगल ने आपकी 53 साला बर्थडे पर डोडल से भी आपको खराजे हिस्थीन पेश किया था नाजिया हसन काफी अरसा तक कैंसर के मर्ज में मुब्तला रही और आखर ये मर्ज उनके लिए जान लेवा साबद हुआ और फिर 13 अगस्ट 2002 को 9 बच कर 15 मिट पर सिर्फ 35 साल के उमर में अपने खाल के कीकी से जा मिली नाजिया हसन को अपनी जिन्दगी के आखरी दिनों में बहुत तक्लीफ से गुजरना पड़ा और उन्हें लंदन के अंदर ही दिफनाया गया उनका बेटा भी लंदन के अंदर ही रहता है और वहीं एजुकेशन हसल कर रहा था आखर पर हम दवागों हैं के इसे प्यारी सी हमारी गुलुकारा को अल्ला तला जो आरे रहमत में जगाता फरबाए आपको नाजिया हसन का कौन सा गाना पसंद था आप नाजिया हसन के बारे में क्या कहना चाहते हैं तो पीके मेगे वीडियोज के सब्सक्राबर कमेर्स बक्स में अपने ख्याला का इज़ार कर सकते हैं मौज़र सब्सक्राबर हम आपके शुकर ज़ार हैं कि आप अपना वकर नकालते हैं और अपनी कीमती राए हमारी वीडियोज पर देते हैं हमारी प्रीस ही है कि हम आपके कमेट्स को अपनी अगली वीडियोज में शामल करते हैं दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजे और हमारे साथ जुड़े रहिए अरा लूस्तों किरने हम और क मदेश हमारे साथ